नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। अगर आप उत्तर bihar से दक्षिण bihar जाना चाहते हैं तो आपके लिए यह खबर बेहद अहम है, क्योंकि rajendra setu पर वाहनों का आवागमन प्रभावित हो रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं patna जिले में मोकामा पर बने में गंगा नदी पर बने हुए सबसे पुराने रेल सह सड़क ब्रिज rajendra setu की, जहां rajendra setu के मरम्मतीकरण के कार्य के कारण यहां पर वाहनों के आवागमन के प्रभावित होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दरअसल rajendra setu का मरम्मतीकरण का कार्य आज से शुरू हुआ है और इसे लेकर के अब रात में 12 बजे से सुबह के 4 बजे तक इसके जो सड़क मार्ग हैं इसके दोनों लेन पर किसी प्रकार के वाहन की कोई आवाजाही नहीं होगी। वहीं सुबह के समय यानी कि दिन में प्रातः 4 बजे से रात के 12 बजे तक केवल एक लेन पर वाहनों की आवाजाही होगी। इस वजह से केवल एक लाइन से ही बारी-बारी से वाहन एक बार patna से बेगूसराय के साइड में, दूसरी बार बेगूसराय से patna की ओर आएंगे जाएंगे। दरअसल हम rajendra setu की बात करें तो rajendra setu को लाइफ लाइन के रूप में माना जाता है। Bihar में यह लाइफ लाइन इसलिए भी है कि वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में बने rajendra setu को bihar में सबसे पुराने रेल पुल का गौरव प्राप्त है। यह एक ऐसा पुल है जो रेल सह सड़क पुल है और गंगा नदी पर बना हुआ सबसे पुराना रेल ब्रिज है। तो इस ब्रिज पर जहां के रेल और सड़क दोनों के दोनों हैं, इस पे जो रखरखाव की जिम्मेदारी है वह पूर्व मध्य रेलवे की है। तो पूर्व मध्य रेलवे की ओर से ही बताया गया है कि इस पुल के मरम्मती कार्यकरण का कार्य आज से शुरू हुआ है और इसके लिए रात में 12 बजे से सुबह के 4 बजे तक दोनों जो सड़क लेन के लेन हैं उस पे वाहनों की आवाजाही पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेगी। वहीं सुबह के समय यानी कि प्रातः 4 बजे से रात के 12 बजे तक केवल एक लेन पर ही वाहनों की आवाजाही होगी। इस वजह से जो दोनों ओर से आने जाने वाले वाहन हैं उनका आवागमन प्रभावित होना तय माना जा रहा है और मरम्मतीकरण का कार्य भी आज से शुरू हो चुका है। जो पूर्व मध्य रेलवे है इसके दिशा निर्देशन में वहाँ जो कंस्ट्रक्शन कंपनियां हैं वह पुल के मरम्मतीकरण का कार्य शुरू कर चुके हैं। अगर हम बात पुल की करें तो यह पुल उस जगह पर स्थित है जहां से अगर आप उत्तर bihar और साथ ही साथ उत्तर bihar के अलावे जो पूर्वोत्तर भारत है यानी कि असम और शेष जो जिले हैं, जो राज्य हैं, उन तमाम राज्यों और जिलों की जो आवागमन है दक्षिण bihar या शेष भारत से जुड़ने की बात करें तो वह सब rajendra setu से ही होता रहा है। और लंबे अरसे से इस पुल पे जो एक तरीके से कहें कि लाइफ लाइन है, उस वजह से हजारों वाहनों का आवागमन हर दिन इस पुल के माध्यम से होता है। ऐसे में रात के 12 बजे से सुबह के 4 बजे तक आवागमन जहां पुल पर पूरी तरीके से बंद रहेगा, वहीं सुबह के 4 बजे से रात के 12 बजे तक केवल एक लेन पर आवागमन होने से वाहनों की जो आवाजाही है वह बुरी तरीके से प्रभावित हो सकती है। इस वजह से चाहे हम patna की बात करें, शेखपुरा की बात करें, जमुई, नालंदा, नवादा, मुंगेर, जमुई, ये तमाम जो जिले हैं, इन जिलों से जो उत्तर bihar की ओर जाते हैं और विशेष करके जो बेगूसराय, समस्तीपुर की ओर जाते हैं या फिर जो किशनगंज, पूर्णिया के इलाकों में वाहनों की आवाजाही होती है, यह सब इसी पुल के माध्यम से होती है। तो ऐसे में जो सड़क मार्ग से गुजरने वाले हजारों वाहन हैं, उनके रोजाना आवागमन पर बुरी बुरी स्थिति इस पर पड़ सकती है, क्योंकि रात के 12 बजे तक से सुबह के 4 बजे तक जहां एक भी वाहन की आवाजाही नहीं होगी, वहीं जैसा मैंने आपको बताया कि प्रातः 4 से रात के 12 बजे तक केवल एक लेन पर वाहनों की आवाजाही होगी। हालांकि राहत की बात है कि ये जो सड़क सह रेल पुल है, तो इस पर केवल अभी फिलहाल जो सड़क मार्ग का है उसके मरम्मती कारण के कारण उसके आवागमन को प्रभावित रहेगा, लेकिन जो शेष रेल मार्ग है तो रेल मार्ग पर इस तरीके की कोई परेशानी नहीं होगी और रेलों के जो आवागमन है वह सुचारू रूप से बना रहेगा। यानी कि अगर आप रेल के मार्ग से जा रहे हैं तो उसके लिए कोई विशेष चिंता की बात नहीं है, लेकिन अगर आप राजेंद्र सेतु के माध्यम से उत्तर से दक्षिण bihar या दक्षिण से उत्तर bihar आप सड़क मार्ग से जा रहे हैं तो आपके लिए यह खबर बेहद खास है कि अब आप समय देख कर निकलें कि अगर आप 12 बजे रात से सुबह के 4 बजे तक जाते हैं तो यह पुल उस समय आपको बंद मिलेगा, और अगर प्रातः 4 से रात के 12 बजे तक जाते हैं तो एक लेन से ही आपको आवाजाही करनी पड़ेगी।